दोस्तों क्या आपको पता है उन अनोखे जीवों के बारे में जिनकी आखे मरने के बाद ही बंद होती है और एक ऐसी जील जो दिखती है आधे चांद की तरह दिन में तीन बार अपना रंग बदलती है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन्ही दो पारी कोई चीज है तो वो है उसकी नींद और ये बात सिर्फ हम इंसानों पर ही नहीं बलकि जानवरों पर भी लागू होती है क्योंकि जानवर भी भरपूर नींद लेते हैं और शरीर को सुचारू रूप से चलाने के लिए नींद तो जरूरी है लेकिन क्या आप जानते हैं दुनिया में कई जीव ऐसे भी है जो कभी सोते नहीं है जैसे की चीटिया ननीसी दिखने वाली ये चीटिया कभी नहीं सोती इसका कारण ये है कि इनकी आखों की ऊपर कोई पुतली नहीं होती और इसलिए चीटिया आपको हर समय काम करते हुए दिखाई देंगी दू विर्फ आराम करने के लिए अपने शरीर को पानी में डीला छोड़ देती हैं इस दौरान इनकी प्रतिक्रिया देर से आती है तीसरे नमबर पर आती है बटरफ्लाइज यानी तितलियां ये भी अपने जीवनकाल में कभी नहीं सोती अपने आपको आराम देने के लिए बहुत जादा जरूरत होती है ये लगातार पानी में रहती है पर ये अपने दिमाग को आराम तो देती है लेकिन कभी सोती नहीं है और दोस्तों अगर आपको भारत की असली खुबसूरती को देखना हो तो सबसे बहतरीन जगों में से एक है हिमाले की चोटी और उसके आस दिन हैरान करता है ऐसी ही एक जील है जो दिन में तीन बार अपना रंग बदल लेती है यहां हम बात कर रहे हैं चंद्रताल जील की जहां आकर लोग खुद को प्रकृती के करीब देखते है इस जील को दमून लेक के नाम से भी जाना जाता है समुद्रतल से 14100 फीट चमकने वाली जील एक टापू के ऊपर मौजूद है जिस कारण इसका आकार आधे चांद की तरह दिखाई देता है और इसी वजह से लोग इसे दा मून लेक भी कहते हैं इस जील की खूपसूरती देखने के लिए हर साल लाखों की संक्या में विदेशी सैलानी भी आते रह करता है कि सारी दुनिया में सिल्क रूट इसी जील के कारण फला और फूला ऐसा कहते हैं कि इस जील का ये शेत्र कभी स्वीटी और कुलू जाने वाले तिब्बत और लद्दाक के व्यापारियों का महत्वपूर्ण स्थान था लेकिन अब ये जील अपनी खूपसूरती स सारी दुनिया को अपनी और आकर्शित करती है क्या आप भी गए हैं कभी इस जील में कॉमेंट में हमें जरूर बताइए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिये